China अपने काम अपने हिसाब से कर रहा है, India को भी करना है, क्योंकि वो कुछ ना कुछ करके IndianOcean में अपना जो पैर है उसको फैला रहा है, तो उसको काउंटर करने के लिए India के पास भी कुछ होना चाहिए। जैसे आपको पता है हाल ही में मालदीव्स में जो सिचुएशन क्रिएट हुआ वहां पे China भी कहीं ना कहीं पे आके टांग लड़ा रहा है, तो वही चीजों को काउंटर करने के उद्देश्य में एक नया बहुत बड़ा अपलिफ्टमेंट या डेवलपमेंट, स्ट्रैटेजिक डेवलपमेंट घटी है India और Mauritius के बीच। वो क्या है, उसमें क्या किया गया है और उसके आगे का क्या आउटकम है और क्यों किया गया है, ये सारी चीज आज के इस टॉपिक पे हम डिस्कस कर, डिस्कशन करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आपको बता दूं कि India की जो मैरीटाइम सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी है वो और थोड़ा बढ़ाया गया, क्योंकि India के साथ Mauritius का जो मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस है उसको स्ट्रेंथन किया गया। अब वो कैसे किया गया, क्या हुआ है, वो हम डिटेल्स में बात करते हैं। जैसे कि आप सभी को पता ही है कि India के जो IndianOcean है, हमारे India के नहीं बताऊंगी, मतलब हमारे जो IndianOcean ये जो रीजन है, दिस IndianOcean रीजन, ये जो IndianOcean है आप देख सकते हो ये पूरा area, this is very important for the trading. अगर आप देख सकते हो, अगर बात हो गए China की या India की या यहाँ पे जो मिडिल ईस्टर्न कंट्री है, इवन अफ्रीका, ये सारे area is very much connected to this particular ocean area. तो इसको क्या कहते हैं, ये जो चीज है इसको ग्लोबल ट्रेड के वे में अगर हम इसके डेवलपमेंट के वे में बात करें तो इसको बताया जाता है कि मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस। ठीक है, अब मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस हर कंट्री के पास होना चाहिए, क्योंकि उनको अपने जो मैरीटाइम जो मेरी मेरीन जोन है उस पे उनका कितना डेवलपमेंट हो रहा है, कितना वो वहां पे हाथ जमा रहा है, वहां पे कितना स्ट्रॉन्ग वे में वो है, वो क्लैरिटी के साथ रखना हर कंट्री के लिए इंपॉर्टेंट है, भले वो India हो या China हो, ये पता है। लेकिन China का जो स्ट्रैटेजी है वो मैक्सिमम है एक्सपेंशन स्ट्रैटेजी। अब आपको लगेगा कि China सिर्फ बदमाशी कर करके ही ये करता है, तो उसको हम थोड़ा आज ब्रेक करेंगे। देखो China के ये जो स्ट्रैटेजी है, इस स्ट्रैटेजी का नाम क्या है, इसका नाम है StringOfPearl. जैसे कि आप देख सकते हो मालदीव, श्रीलंका, यहाँ पे म्यांमार और यहाँ पे ये बांग्लादेश, म्यांमार, फिर यहाँ पे पाकिस्तान हो गया, यहाँ पे अब ओमान पे भी, ये सारे जगह पे अगर आप देख सकते हो कि China अपना बेस बना रखा है, मिलिट्री बेस, ताकि वो वहां से जो IndianOcean रीजन है वहां के सारे जगह को, सारे पोर्ट्स को वो ठीक तरह से कंट्रोल कर सके।
और यहाँ पे और एक चीज आपको याद दिलाओ कि China जो जो जगह पे अपना पैर फैला चुका है या जहाँ पे वो अपना मिलिट्री बेस कैंप या नेवी बेस कैंप बना चुका है, उसको छोड़कर भी बहुत सारे कंट्रीज में जो कि IndianOcean से लगा हुआ जो एरियाज है उस पे वो अपने आप को एस्टैब्लिश करने के लिए बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा प्लान बना रहा है को आगे जाके वो चीज करे। अब क्वेश्चन ये आता है कि China की, की क्या यह मतलब उनका काम ही क्या ये है। लेकिन आपको ये बता दें इसके पीछे जो मेन रीजन है वो दो है। पहली वजह ये होता है कि China जो अपना ट्रेड रूट है उसको सिक्योर करना चाहता है बाय दोज बेस कैंप्स। और सबसे बड़ी बात यह है कि China का जो ऑयल इंपोर्ट होता है वो मैक्सिमम होता है कहां से? ये अफ्रीका से होता है। कहां से होता है? अफ्रीका से होता है। सो अफ्रीकन जो कंट्रीज है, अफ्रीकन कंट्रीज से China में ऑयल एक्सपोर्ट होते वक्त इनको ज्यादा सेफ्टी मेजर रखना मतलब रखना पड़े, वो इसका ख्याल रखने की कोशिश में रहते हैं। ठीक है, सिंपल बात है कि अफ्रीका से China में जो ऑयल एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट होता है उस रूट को वो सेफ रखना चाहते हैं। अब दूसरी वजह क्या है? दूसरी वजह यह है कि China अमेरिका की जो डोमिनियंस है उसको कमजोर करना चाहता है। अगर अमेरिका की बात करें वो अभी तक IndianOcean में बहुत ही पावरफुल है और China चाहता है कि वो भी यहाँ उतना ही पावर रख सके। अब हम बात करेंगे कि ये सारे कांड में, कर्म कांड में India का क्या प्रॉब्लम है। India के लिए ये बहुत ही बड़ा दिक्कत इसलिए है कि China ये जो बढ़ती हुई प्रेजेंस है IndianOcean में, उसमें India और China के बीच का जो बैलेंस पोजीशन मतलब बैलेंस पावर है वो बिगड़ सकता है। तो इसलिए India भी अपनी नेवी को स्ट्रेंथन कर रहा है और अपने साथ साथ Mauritius जैसे देशों के साथ ये मिलकर काम कर रहा है। अगर आप देखोगे this is the position of India और ये है Mauritius. Mauritius भी ना India के जैसे लक्षद्वीप होते हैं वैसे ही Mauritius कुछ आइलैंड्स को मिलाकर बना हुआ है। आपको पता होना चाहिए यहाँ पे कि जो Mauritius है इसमें एल एगलिया एगलिगा आइलैंड्स है, तो वो बेहतर रिश्ता बनाने के कारण ये क्या कर रहे हैं, ये है एगलिया एगलिया आइलैंड्स और ये है India, आपको पता है ये है लक्षद्वीप, ये है अंडमान, यहाँ पे है मालदीव्स, यहाँ पे है चाग चागोस आर्किपेलागो, ये है सीसेल्स आइलैंड्स और यहाँ पे है Mauritius. Mauritius के पास इधर रियूनियन आइलैंड है। तो ये सारे मिलके कुछ कुछ मिलके Mauritius बना हुआ है। यहाँ पे है मडागास्कर। ठीक है, तो आप देख सकते हो ये अफ्रीकन एरिया है जो कि मैंने बताया जो कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है फॉर द चाइनीज ट्रेडिंग. ठीक है, चाइनीज ट्रेडिंग के लिए जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब इसमें ये सुनो कि यहाँ पे एक ये है कि India और Mauritius की बेहतर रिश्ते होने से India के जो मेरीटाइम डोमेन अवेयरनेस है, जिसको मैं बताया अभी अभी एमडीए जिसको कहते हैं, ये क्या हो रहा है, एक क्रिटिकल रीजन में काफी हद तक इंप्रूव कर रहे हैं, क्योंकि वहां पे China का भी बेस बढ़ रहा है, प्रभाव बढ़ रहा है। तो यहाँ पे एल्जिया एयर स्ट्रिप और जेटी यहाँ पे बनाया गया है इस आइलैंड के ऊपर। क्यों बनाया गया है कि India Mauritius के इस जगह से एक एयर स्ट्रिप और जेटी का निर्माण किया है और ये दोनों ही फैसिलिटीज India और Mauritius को एमडीए मतलब कि maritime domain awareness, maritime domain awareness याद रहेगा ना किसको कहते हैं, ताकि कहीं पे भी कोई कंट्री के साथ जो बॉर्डर शेयर कर रहा है या जो जिसमें जो सी शोर है या ocean है उसमें उसका एक्टिविटीज स्ट्रॉन्गर वे में रहे और बाकी कोई कंट्री आके वहां पे ज्यादा एम्पावर ना कर दे, इसी वजह से ये अवेयरनेस रखा जाता है। ठीक है, अब देखो इंडियन नेवी वर्शिप के लिए जो eastern sea board of Africa है, जो कि ये है, ठीक है, ये एरिया है eastern sea board of Africa, और साउथ वेस्ट IndianOcean इस मिशन के दौरान ऑपरेशनल टर्न अराउंड की सुविधा देती है। StrategicPartnership की अगर हम बात करें तो India Mauritius के बीच StrategicPartnership से दोनों देशों का क्या फायदा होता है, जैसे एंटी पायरेसी एफर्ट, मतलब आ, पानी के थ्रू जो, जो तस्करी होती है उसमें थोड़ा हेल्प हो जाता है, जैसे मेरीटाइम डोमेन अवेयरनेस तो है ही, और जॉइंट पेट्रोलिंग के पेट्रो पेट्रोलिंग करा जाता है जिसके जरिए कम्युनिकेशन सी लेंस को सुरक्षित करते हैं। ठीक है, अब देखो जो कोस्टल सर्वेल, सर्वेलेंस राडार सिस्टम है, ये India ने 2011 में Mauritius के कोस्टल सर्वेलेंस कैपेसिटी कैपेबिलिटीज को बढ़ाने के लिए ए, ये कोस्टल सर्वेलेंस राडार सिस्टम को वहां पे एक रीजन में इसको बनाया गया था। ये क्या करता है, ये भी एमडीए या मेरिटरी, मेरीटाइम जो अवेयरनेस है उसको बढ़ाता है। अब China के जो एक्सपेंडिंग नेवल प्रेजेंस है उसके जवाब में India Mauritius के साथ जैसे ये समझौता या रिश्ता को और ज्यादा गहरा कर रहा है, उसके साथ एक चीज भी याद रखना, जैसे मैंने बताया कि China अपना जो बेस बना के रखे है उसको कहते हैं StringOfPearl, उसको काउंटर करने के लिए India के पास भी अब क्या है, द डायमंड ऑफ नेकलेस, ठीक है, द नेकलेस ऑफ डायमंड, ठीक है, ये बो, बोला जाता है। द नेकलेस ऑफ डायमंड क्या कर रहा है कि India के साथ ओमन, फिर दकम, ये सारे पोर्ट्स, Mauritius, इसमें ये सारी जगह पे ये आ, एक एयर सपोर्ट फैसिलिटी भी यहाँ पे स्थापना करना चाहते हैं। और ये स्टेप जो स्टेप है वो India को आईओआर में अपने मतलब IndianOcean जो रीजियन है इसमें अपने मेरीटाइम डोमेन को और कोस्टल सिक्योरिटी को मजबूत करने में मदद करेंगे। और इससे क्या होगा, ये सारे पॉइंट से ये पता चलता है कि India Mauritius के रिलेशन के सुधार से India अपने मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस को काफी हद तक बेहतर बना सकता है और उससे जो China की डोमिनेशन है, जो इन्फ्लुएंस है IndianOcean के अंदर, वो काउंटर कर, करा जा सकता है। तो ये जो StrategicPartnership है वो बोथ ऑफ द नेशन, ठीक है, बहुत ही ज्यादा, मतलब Mauritius एंड India के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। India के लिए एक बहुत ज्यादा एक क्रूशियल पॉइंट ये, अ, पॉइंट आउट करता है। और, अ, सबसे बड़ी बात है, अगर आपको पता है India के यहाँ पे जो कोस्टल इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट जिसको कहते हैं क्या, सागरमाला, ये जो सागरमाला प्रोजेक्ट है that also get enriched through this, uh, regional security and economic prosper-, prosperity, ठीक है। तो, um, दिस इज द थिंग कि ये ही इंपॉर्टेंट एक चीज था जिसके बारे में हमें ये बताना था और हमें ये भी याद रखना है through this collaboration friendly nations जैसे कि Mauritius जैसे फ्रेंडली नेशन है, ये भारत के अंदर IndianOcean पे स्थित ऐसे एक, अ, आइलैंड बन गया, एक नेशन बन गया जो India के स्ट्रैटेजिक जो ओरिएंटेशन है उसका एक पिलर की तरह देखा जा सकता है, ठीक है। तो ये है, हमें पता चल गया कि India कैसे China का एक्सपेंशन इन IndianOcean वो उसको काउंटर कर रहा है थ्रू दिस बेस, ठीक है। इसमें Mauritius कितना इंपॉर्टेंट पार्ट, अ, प्ले करता है वो भी आपको पता है, चल गया होगा। तो आज के लिए सेशन यहाँ तक ही। आपको याद दिला देते हैं कि हमारी करंट अफेयर्स की बुक्स ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल है, you can get it, just you have to dial on this number, call करके जानकारी ले सकते हो, घर बैठे ये बुक को मंगवा सकते हो। हमारे फाउंडेशन कोर्स भी चालू हो गया है 2025 की, और ये इसमें 30% डिस्काउंट आपको मिल रहा है। और इसके बारे में भी आपको बता देते हैं, जो सीट है अब बहुत लिमिटेड हो गया है, जल्दी से जल्दी इसको अवेल करने के लिए कॉल ऑन दिस नंबर, इस नंबर पे कॉल करके इसकी जानकारी ले सकते हो। आपसे मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care and remember to become a very responsible citizen. जय हिंद।